हेलो अर्वन दिस साइट मोनिका दो, होप यू ओल गूट इन दिस वीडियो आम गूएंग तो टीच आल प्रैक्टिस थर्ड डी कोश्चन 4 तो 6 कोश्चन 1 तो 3 मैं अल्रडी करवा चुकी हो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में वो वीडियो मिल जाएगी साथ ही चैप्टर 3 के प्लेलिस्ट में भी वो वीडियो मिल जाएगी चलो अभी कोश्चन 4 करते हैं कोश्चन 4 करते हैं, सब्ट्रेक्ट करना है 3 upon 7 को किस में से करना है from 5 upon negative 9 तो जिसमें से करना है उसको पहले लिया हो 5 upon negative 9 लिया है क्या करना है, सब्ट्रेक्ट करना है इसलिए मैंने साइन लगा दिया, negative अब क्या करना है, 3 upon 7 लेकि आएगे, ओकी अभी सबसे पहले क्या करोगे इसके denominator को positive बनाओ ये साइन कहां चला जाएगा, numerator के पास negative 5 upon 9 minus 3 upon 7 एलसियम लोगे एलसियम 63 ही आएगा ओकी 9 की टेबल में 63 7 पे आता है 7 को multiply कीजे, negative 5 से then negative sign लगा दिजे 7 की टेबल में 63 9 पे आता है तो 9 को multiply कीजे, 3 से 7 को negative 5 से multiply करेंगे तो क्या आएगा negative 35 negative sign है तो negative sign अभी 9 को multiply कीजे, 3 से तो 27 upon 63 देखो, दोगनों ही negative नंबर है तो sign negative आएगा और ये आपस में add हो जाएगे add करोगे तो क्या आएगा 62 upon 63 question भी करते हैं, हम जिसमें से subtract करना है, उसको आगे लिए आएगे negative 5 upon 21 अभी क्या करना है, subtract करना तो इसलिए negative sign लगा रहे हैं किसको करना है, negative 9 upon 22 एक और negative sign है, इसलिए मैं ब्रैकेट में लिख रहे हूँ, negative 9 upon 22 ओकी, negative 5 upon 21 ब्रैकेट ओपन करेंगे, ब्रैकेट के बाहर भी negative sign है और अंदर भी negative sign है, तो ये sign चेंज हो जाता है और यहां plus का sign आता है, 9 upon 22 अब क्या करेंगे, LCM लेंगे, LCM ये दोनों का कोई भी common factor नहीं है तो दोनों को multiply जो करते हैं, वो ही इनका LCM आएगा, 462 21 की table में ये कितने प्याता होगा, 22 पे तो 22 को multiply करो, negative 5 से, then plus का sign है तो plus का sign और 21 को multiply करो, 9 से that is equal to, 22 को जब negative 5 से multiply करेंगे तो क्या आएगा sign negative 110, plus का sign है तो plus का sign, 21 को 9 से multiply करेंगे तो क्या आता है 189 upon 462 एक sign हमारा negative है, एक positive है, तो ऐसे में क्या होता है subtract होता है, कौन सा वाला number बढ़ा है हमारा, positive वाला number बढ़ा है तो answer हमारा positive आएगा, minus करेंगे तो 79 upon 462 आएगा फॉर्थ का question सी करते है, जिसमें से subtract करना है, उसको आगे ले आते है negative 2 whole 3 upon 10, then minus का sign और ये भी negative है, इसको लिखते हैं, bracket के अंदर, negative 1 whole 1 upon 7 दोनों ही mixed fraction में है, इनको improper fraction में convert कर लिजे, 10 to 20 और 3 add किया तो 23 upon 10, negative sign है, वो negative sign लगा तो 7 वज़े 7 और 1 add किया तो 8 upon 7 अभी bracket open करेंगे, bracket के बहार भी negative sign है और अंदर भी, ये sign चेंज हो जाएगा और यहां plus का sign आएगा 8 upon 7, LC हम लेंगे, 70 ही आना है, 7 को multiply किया, negative 23 से, then plus का sign है तो plus का sign, 7 की table में 70 10 पे, 10 को multiply किया, 8 से, 7 को जब negative 23 से multiply करेंगे, तो क्या हैगा, negative 161, then plus का sign, 8 को 10 से multiply किया, तो 80 upon 70 अभी एक number हमारा negative है और एक positive है, तो minus होगा, और sign किसका आएगा, negative क्योंकि negative 161 बड़ा है, negative 81 upon 70 आएगा, यहां देखो, numerator बड़ा है, denominator से, इसको करेंगे, mixed fraction में convert, negative 1 whole 11 upon 70 फोर्थ कर D करते हैं, जिसमें से subtract करना है, उसको आगे ले आते हैं, 1 whole 4 upon 11, subtract करना है, इसलिए मैंने negative sign लगाया है, और यह number already negative है, इसको लिखेंगे, bracket के अंदर दोनों ही number mixed fraction में है, इनको improper fraction में convert कर लो, 11 बन जा 11, और 4 एड़ किया तो, 15 upon 11 यहां देखो, bracket के अंदर भी negative sign है और बहर भी, तो यह sign change हो जाता है, plus का sign, 8, 6 जा, 48, और 5 एड़ किया तो, 53 upon 8, LC हम लेंगे, 80, 80 याना है, 11 की table में 88, 8 पे आता है, 8 को multiply करेंगे, 15 से, then plus का sign है, plus का sign, 8 की table में 88, 11 पे याना है, 11 को multiply करेंगे, 53 से, 8 को जब 15 से multiply करेंगे, तो 120 आएगा, plus, 11 को 55 से multiply करेंगे, तो 583 आएगा, upon 88, add कर लेजे, 703 upon 88 आएगा, numerator बढ़ा है, denominator से, इसको convert करेंगे, mixed fraction में, 7 होल, 87, upon 88, 5th question देखिए, find the sum, हमें इनका sum find out करना है, okay, negative 17 upon 20, यह मैंने same लिख दिया, अभी bracket open करेंगे, यह bracket से पहले देखो, positive sign है, और bracket के अंदर negative sign है, जब ऐसा होता है, तो हमेशा कौन सा sign आता है, negative sign आता है, 19 upon 25, LCM लेंगे, LCM हमारा आएगा 100, नीचे मैंने 100 लिख दिया, 20 की टेबल में 100, 5 पे आता है, 5 को multiply करेंगे, negative 17 से, then negative sign है, तो negative sign लगा दिया, 25 की टेबल में 104 पे आता है, 4 को multiply करेंगे, 19 से, 5 को negative 17 से multiply करेंगे, तो क्या आएगा, negative 85, then negative sign है, तो negative sign, 4 को 19 से multiply करेंगे, तो 76 upon 100, अच्छा भी देखिए, दोनों ही नमबर हमारे negative है, तो sign negative आता है, ये negative sign मैंने लगा दिया, और आपस में ये add हो जाते हैं, 161 upon 100, यहाँ numerator बढ़ा है denominator से, इसको mixed fraction में convert कर देंगे, नेगेटिव, वन होल, 61 upon 100, कोशन भी करते हैं, ये mixed fraction में, इसको improper fraction में convert करो, 8 वन जा 8 और 5 एड किया तो, 13 upon 8, देखो, सेकिंड वाला denominator हमारा negative है, इसको positive बनाएंगे, तो ये negative sign उपर आ जाएगा, negative 9 upon 12, भी जब bracket खोलेंगे, bracket के बाहर तो positive sign है, और अदर negative है, ऐसे में negative sign आता है, 9 upon 12, एल्सियम लेंगे, एल्सियम हमारा आएगा, 24, 24 मैंने लिख दिया, 8 की टेबल में 24, किते पर आता है, 3 पर, 3 को multiply करो, 13 से, negative sign है तो negative sign, 12 की टेबल में 24, 2 पर आता है, 2 को multiply करो, 9 से, 39 आ जाएगा, minus 18, upon 24, minus करेंगे तो क्या आएगा, 21 upon 24, ये देखो 3 की टेबल में आते कट जाएगा, 3 7 चा, और 3 8 चा, 7 upon 8 आएगा, कोशन सी करते हैं, देखो दोनों ही हमारी mixed fraction में, improper में convert कर लीज़े पहले, उसके बाद लेंगे LCM, LCM कितना आएगा हमारा, 42, 42 मैंने लिखते हैं, 6 की टेबल में 42 किते पर आता है, 7 पर, 7 को multiply करो, negative 17 से, plus का sign है तो plus का sign, 14 की टेबल में, 42, 3 को multiply करो, 37 से, 7 को जब negative 17 से multiply करेंगे तो negative 119 आएगा, then plus का sign है तो plus का sign, 3 को जब 37 से multiply करेंगे तो 111 आएगा, upon 42, ये number negative है, ये positive है, subtract होगा, और बड़ा number हमारे negative है, that's why negative sign आएगा, negative 8 upon 42, इनका common factor है, 2 की टेबल से कट रहें तो काटती चे, 2, 4 जा, 2, 2 जा, 2, 1 जा, answer के आगे हमारा, negative 4 upon 21, question 6 का first question करते है, subtract करना है, किस में से करना है, उसको आगे लेके आए, 5, 4, 7 upon 12, subtract करना है, इसलिए मैंने minus का sign लगाया, और ये number already negative है, इसलिए इसको मैं bracket के अंदर लिखती हूँ, negative 1 whole, 3 upon 8, दोनों ही number हमारे mixed fraction में, इनको improper fraction में convert कर लेती है, 12, 5, 0, 60 और 7, 8 किया तो 67 upon 12, देखो bracket के बाहर और अंदर दोनों ही negative sign है, तो ये sign हो जाता है, plus का, 8 बंजा 8, और 3 एड़ किया तो 11 upon 8, LCM लेंगे, LCM हमारा 24 आएगा, bar line से नीचे 24 लिख दिया, 12 की table में 24, 2 पे आता है, 2 को multiply करते हैं, 67 से, और 8 की table में 24, 3 पे आता है, plus का sign है, तो plus का sign 3 को multiply करते हैं, 11 से, 2 को जब 67 से multiply करेंगे तो क्या आएगा, 134 plus 33 upon 24, आगे सोल करेंगे, दोनों ही नंबर हमारे positive है, add हो जाएगा, और add होके क्या आएगे, 167 upon 24, numerator बढ़ा है, denominator से, इसको कर दो, mixed fraction में convert, mixed fraction में क्या लिखेंगे, 6 होल, 23 upon 24, 6 का B करते हैं, किस में से subtract करना है, 11 upon negative 20 में से, तो इसको आगे ले आते हैं, 11 upon negative 20 में से subtract करना है, इसलिए minus का साइन, क्या subtract करना है, negative 1 whole 4 upon 15, देखो यह denominator negative है, इसको positive बनाते हैं, तो यह साइन जो है negative वाला, यह numerator के पास आ जाता है, negative विलावान upon 20 हो गया, अभी bracket open करते हैं, bracket से बहार और अंदर दोनों ही negative साइन है, तो यह साइन चेंज हो जाता है, और यहां plus का साइन आता है, इसको करो, improper fraction में convert, 15 बन्चा 50, और 4 आड़ किया तो, 19 upon 15 आगिया, LCM निकालेंगे, LCM आएगा 60, बार लाइन से नीचे 60 लिख दिया, 20 की टेबल में 63 पे आता है, 3 को मर्टिप्लाई करोगे, negative 11 से, प्लस का साइन है, तो प्लस का साइन, 15 की टेबल में 60 आता है, 4 पे, 4 को मर्टिप्लाई करो, 19 से, यहां negative 33 आएगा, प्लस का साइन, यहां पे क्या आएगा, 76 upon 60, एक नमबर negative है, एक positive है, तो क्या होता है, subtract होता है, और बड़े वाले नमबर का साइन आता है, बड़ा नमबर हमारा positive है न, 76 में से 33 चला जाएगा, तो कितना बचेगा, 43 upon 60, question C करते हैं, किस में से subtract करना है, 18 upon negative 25 में से, इसको आगे लिया आए, minus का साइन लगा दिया, अब क्या लिखेंगे, 4 whole 7 upon 10, इसको mixed fraction से improper fraction में convert कर लो, और देखो यह denominator जो हमारा negative है, इसको positive बनाएंगे, यह negative साइन उपर ले जाएंगे, negative 18 upon 25, minus का साइन अथो minus का साइन, 10 for 40 और 7 एड़ किया तो 47 upon 10, LC हम लेंगे, LC हम आएगा 50, 25 की टेबल में 52 पर आता है, 2 को मर्टिप्लाइ किया, negative 18 से, minus का साइन अथो minus का साइन लगा दिया, 10 की टेबल में 55 पर आता है, 5 को मर्टिप्लाइ किया, 47 से, 2 को जब negative 18 से मल्टिप्लाइ करेंगे, तो negative 36 आएगा, और यहां negative sign है, तो negative sign 5 को मल्टिप्लाइ किया, 47 से, तो क्या है, 235 अपॉन 50, दोनों ही number negative है, तो sign हमारा negative आएगा, और यह आपस में add हो जाएगे, negative 271 अपॉन 50, numerator बड़ा है, denominator से, इसको कर दो, mixed fraction में convert, negative 5 fold 21 अपॉन 50, कर तो हमारा है, तो कर दोमाराथ,